देश में आज भी जहां लोग दबा की अभाव में दम तोड रहे हैं चोटे-छोटे टेब्लेट और इंजेक्शन भी उन्हें प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं लोग लगातार बीमार होकर के गंभीर बीमारियों के सिकार होकर के इह लिला समाप्त कर रहे हैं जहां आभी भी भूग से मौते हो रही है जहां आज भी फिर पर मेला ढोने की प्रथा बदस्तूर जारी है अनेका नेक कोनों में जहां सिख्षित नहीं हो पा रहे हैं बच्चे जहां अतन ढखने के लिए कपड़े भी नहीं है उस देश में माननीयों ने तो हद कर दिया वा लेकिन कोई किसी से कम नहीं है राजसभा हो चाहें लोगसभा हो अब देखिए न इस बार का जो सत्र चला है उसमें लोगसभा और राजसभा की कारवाई 248 गंटे हंगामे की भेट चड़ गई एक घंटे की कारवाई में देड़ करोर रूपे खर्च होती एक घंटे की कारवाई चलेगी खर्च कितना होंगे देड़ करोर रूपे खर्च होंगे राजसभा में 120 गंटा और लोगसभा में 127 गंटे 45 पिनट सदन की कारवाई बाधित रही है हंगामा हुआ है 29 वेटकों में मात्र 22 दिन ही कामकाज हुआ है प्रस्ताविद 65 बिदेयक तो सदन का मौह ही नहीं देख पाए ऐसे में साहब कौन सी अपेक्षा आप से किया जाए दुखत पक्ष है दुरभागे पुरुन पक्ष है ननिये पक्ष है लोग सभा में कुल पांच बिल पेस हुए वही किसका है एक दूसरे पर दो सार ओपन लगातार किया जा रहा है प्रधान मंत्री जी बिपक्ष पर हमला करेंगे अमिच साह बिपक्ष पर हमला करेंगे और बिपक्ष कहेगा साहब इन लोगों ने सदन चल नहीं नहीं दिया विदिके जानकारों का कहना है कि सत्ता की जिम् करके चौदावी लोग सभा में मैंने RTI लगा करके पूछा था तो पता लगा था कि टूजी एस्पेट्रम के सवाल पर छठे साते में और आठे में सत्र में कुल 45 दिन सदन की कारवाई नहीं चली एक सांसद ने एक दिन की कारवाई का 2000 रुपया लिया था उसमें सब थे किस उसको बताये ज़ए नाव है Dr. दौली मनोहर जोशी का नाम है स्री मुलायम से जादोु का नाम है H.D. देव गोडा का नाम है अलाल जी टंदनस साहब का नाम है ऐसे लोगों का कूल मिलाके 120 सांसद को छोड़कर सेज सभी ने अपना जहरा काला किया था मैंने इस speaker को लिखा था हमने लोग सभा के अध्यक्ष को भी लिखा था उसमें सोमनाच चटर जी साहब थे हमने का इनके उपर कारवाई करिये दादा आप लगातार चिला रहे हो सदन नहीं चल रहा है क्या हो रहा है देश में देश को लोग तमासा देख रहे हैं लोग चमा नहीं करेंगे ऐसे काम नहीं चलेगा अबने का दादा इन्हें जेल में डाल दो यह जेल के पात रहे हैं इस speaker को और लोग सभा के अध्यक्ष को यह अधिकार है कि इन्हें सदन के बाहर कर देंगे इन्हें निलंबित कर देंगे आवसक्ता पढ़ने पर इन माननियों को जेल में डाल देंगे आज भी यह लोग चिला रहे हैं लोग सभा के ध्यक चिला रहे हैं और राजिसभा के सभापती चिला रहे हैं मैडम करिये न और आपने भी तो वही कमवा किया है आप जब भी पक्ष में थी तो आप भी चिलाती थी कोबर छोट कहत अपराधू गोसामी तुलसीदाफजी ने इसे लिखा है किसे छोटा अपराधी कहा जाए किसे बड़ा अपराधी कहा जाए आप सभी देश के साथ अन्याय कर रहे है निश्चित रूप से छमा के पात रही है किन्तु वज़ा यह है कि साहब कुट्य की पूछ में कमल का फूल बाथ दिया जाएगा तो वही नेता रहेगा जिसको दे दे हैं राजक होगा, तसकर होगा, माफिया होगा, लुटेरा होगा, गुंडा होगा, मवाली होगा वही भाजपा का नेता होगा उसी को लोग कहेंगे जिंदा बाद हमारा नेता कैसा हो? इस गुंडे जैसा हो समाजबादी पार्टी ने जिसको साइकिल पर चढ़ा दिया है तो समाजबादी पार्टी का कारिकरता कहेगा हमारा नेता कैसा हो फला अपराधी जैसा हो बहिंजी ने जिसको दे दिया है टिकट तो उनका वर्कर कहेगा हमारा नेता कैसा हो बहिन जी ने जिसको बताया है वैसा हो यह इस्तिति यह देश के सामने दुर्भागेपुरूर पक्ष है और यह देश के लिए आउनती का मारग है कब सुधरेंगे लोग मैं नहीं जानता लेकिन तोका टाकी करना हस्तक छेप करना मुझे अस्मरन है मैं उस समय अस्थानी सां संसथ जो हमारे गाजीपुर के संसत थे उनके खिलाफ हमने तहरीर दिया था पुली सदिक्षित से मिलकर कि हमने का 90,000 रुपया इन्होंने लिया है और यह जनता का पैसा है Public Money है इस तरह से जनता के पैसे को इन्होंने हर पाए है कूट रचना किया है बलिया के संसत पर दि कि इनका यह भी पक्ष में है यह चिलाएंगे साब क्या है यह बेल में जा करके हला नहीं कर सकते यह पगड़ी नहीं बाद सकते मतलब पगड़ी बादने का मतलब जो सिख समुदाय के उन्हें छोड़ करके यह ऐसे उस तरह से नहीं जा सकते कागज के टुकड़े नहीं फेक सकते, बेल में बैट नहीं सकते, मुर्दा बाद जिन्दा बाद नहीं कर सकते, लिकिन तू उसे तो छोड़ दिया जाए, यह लोग ऐसे कुकृति कर रहे हैं, जितना तो जगडालू बस्तियों में भी ऐसा नहीं होता, गाओं की जगडालू महिलाएं, और जगडालू लोग जो ले में इनकी भूमिका में है, यह माननी सांसद महोद है, माननीयों आपसे वो अच्छे हैं, मैं ऐसे माननीयों की भर्षना करता हूँ, निंदा करता हूँ, इनकी आलोचना करता हूँ, और इनके गुड सेंस की कामना करता हूँ, सचेस्ट नागरी की हैसियत से, आसा है इन्हें सरम आएगी, यह पब्लिक मनी है, आप सबने दुर्पयोग किया है, माना कि भले ही वोट लोग जात की आधार पर देदें, दल की आधार पर देदेंगे, लेकिन आने वाला समय, आने वाली हमारी जन्देशन, आने वाले हमारे ही बच्चे, आपको कलंकित मानियों के रूप में याद करेंगे, आज हम है, 7 अपरेल 2018 को अपने फंडामेंटल ड्यूटी का पालन करते वे, मानियों के गोड सेंस की कामना करते वे, धन्यबाद.